सुन रहे यहीं बढ़ा दूँगी सुन रहे यहीं बढ़ा दूँगी ये मौलाना साहब कह रहे हैं कि तुम हिंदू लड़की तुम्हें धर्म बदलना पड़ेगा बस बात खत्म।
और ये कह रही हैं?
कौन कह रहा है?
साथियों नमस्कार, मैं हूँ नीरज पटेल और आप देख रहे हैं National Janmat. चुनावों में कौन हारा कौन जीता इसके परे National Janmat को तकलीफ इस बात की है कि इस देश में इंसानियत और संवेदनाएँ पूरी तरीके से हार चुकी हैं। एक वीडियो सोशल मीडिया में वायरल हो रहा है जिसमें मुस्लिम समाज का एक युवक एक अस्पताल पर आरोप लगाता है कि महज मुस्लिम होने की वजह से बीजेपी शासित मध्य प्रदेश की राजधानी भोपाल में स्थित एबीएम हॉस्पिटल के प्रबंधन ने उसके पिता के इलाज से इनकार करते हुए उसे दूसरे अस्पताल ले जाने को कहा। जब वो अपने पिता की दूसरे अस्पताल में शिफ्टिंग कर रहा था, इसी दौरान रास्ते में पिता की मौत हो जाती है। इस बात की शिकायत करने जब वो दोबारा अस्पताल पहुँचता है तो अस्पताल की महिला कर्मचारी न सिर्फ उसके साथ बदसलूकी करती हैं, बल्कि बीजेपी और दक्षिणपंथी विचारधारा द्वारा समाज में फैलाई जा रही हिंदू मुस्लिम गंदगी को आगे बढ़ाते हुए अस्पताल की कमी को छुपाने के लिए ऑन कैमरा यह आरोप लगाती है कि अगर तुम लोग यहाँ से नहीं गए तो मैं आरोप लगाऊँगी कि मौलाना मुझसे कह रहा है तुम हिंदू लड़की हो, तुम्हें धर्म बदलना पड़ेगा। इतना ही नहीं, खुद को एबीएम अस्पताल का मालिक बता रही वो लड़की ऑन कैमरा कहती है, सुनवे तुम्हें यहीं गड़वा दूँगी।
यहीं बढ़ा दूँगी यहीं बढ़ा दूँगी। बदतमीजी कैसे कर रहे हो?
बदतमीजी नहीं कर रहे मैडम, आपसे कोई बदतमीजी नहीं कर रहा है।
और वीडियो वीडियो नीचे।
क्या वीडियो तो बनेगी ना, क्यों वीडियो नीचे?
भाई फोन लो उसका।
कौन बता, फोन लेके बता, ये हाथ में फोन लेके बताओ, फोन लेगा कौन बता?
लड़की और
ये मैडम क्या कह रही हैं आप? ये मैडम धमकी दे रही थी कि ये जो है हिंदू लड़की पे जो है क्या आरोप लगा रही हैं और ये कह रही हैं
ब्लैकमेल करने का आरोप लगा रही है।
आप कह रहे हैं कि तुम हिंदू लड़की तुम्हें धर्म बदलना पड़ेगा, बस बात
कौन कह रहा है?
अच्छा ठीक है।
कितने लोग हैं बताइए, आपके पास प्रूफ बताइए, प्रूफ बताइए आप किसी
के बाद बात करने के लिए आए तो ये हमसे कह रही हैं कि हम आपको एक हिंदू लड़की को धमका रहे हैं और इस केस में हम आपको फंसा देंगे। ये मैडम है सोनाली चौक से, ये सोनाली चौक से ये कह रही थी कि हम इस केस में आपको फंसा देंगे।
वो मेरा नाम
आप दोबारा रिपीट करिए वो चीज,
दोबारा वही रिपीट करिए मैडम जरा बात आप
बोलिए।
मैं हिंदू।
लड़की हूँ, आप मुझे ब्लैकमेल कर रहा हो।
हाँ ये बहुत बात है और इसमें कोई हमने ब्लैकमेल नहीं किया है इनको।
अब जरा सोचिए, अगर ये वीडियो ना बना होता तो सुनवे तुझे यहीं गड़वा दूंगी कहने वाली ये लड़की जो इस पीड़ित परिवार से बदतमीजी और बदसलूकी कर रही है, यही आपको पीड़ित नजर आती, क्योंकि महिला और सरकार परस्त होकर के अपना जो ये पक्ष पुलिस को बताती, उसी को असली बयान मान करके उस मुस्लिम परिवार का उत्पीड़न भी शुरू कर दिया जाता। वो तो शुक्र मनाइए कि वीडियो बन रहा था, वरना खुद को अस्पताल का मालिक बताने वाली सोनाली चौकसे नाम की ये लड़की नफरत की मानसिकता को आगे बढ़ाते हुए इस मुस्लिम परिवार पर यह भी आरोप लगा सकती थी कि मुझे ये धार्मिक आधार पर धमकाने आए थे, मेरा धर्म परिवर्तन करवाने की कोशिश कर रहे थे। ये घटना 20 नवंबर की है। घटना में पीड़ित शख्स मोहम्मद बासित ने बताया कि 18 नवंबर को उनके पिता के सीने में दर्द हुआ तो वो एवीएम अस्पताल लेकर के पहुंचे। अस्पताल में एक डॉक्टर ने उनके पिता का चेकअप किया और बोला इनको किसी दूसरे अस्पताल ले जाइए। जब वजह पूछी तो नहीं बताई गई। बासित ने पिता को बचाने की गुहार लगाते हुए डॉक्टर्स के हाथ पैर जोड़े, लेकिन वो नहीं पसीजे। थकार करके बासित जब अपने पिता को दूसरे अस्पताल ले जा रहा था, उसी दौरान पिता दम तोड़ देते हैं। 20 नवंबर को बासित इसी मामले की शिकायत करने के लिए और ये पूछने के लिए आखिर उसके पिता का इलाज क्यों नहीं किया गया, तो वहां उसकी भिड़ंत इस्लामोफोबिया से ग्रस्त इस अस्पताल की कर्मचारी सोनाली चौकसे, जो खुद को अस्पताल की मालकिन बता रही है, उससे हो जाती है और वो सफाई देने की बजाय अपना पल्ला झाड़ने के लिए खुद उस मुस्लिम परिवार पर आरोप लगाने लग जाती है। और लगाए भी क्यों ना, उसको बहुत अच्छी तरह से पता है कि पीड़ित परिवार मुस्लिम है। जैसे ही मैं इस मामले में हिंदू मुस्लिम का एंगल लूंगी, वैसे ही मोहन यादव सरकार का पुलिस प्रशासन इस पीड़ित परिवार की सुनने की बजाय इसी की चूड़ियां टाइट करने लग जाएगा, क्योंकि इन सरकारों को बहुत अच्छी तरीके से पता है कि इन अंधभक्तों का सब कुछ छीन लो, नौकरियां, आरक्षण, हिस्सेदारी, कुछ भी, लेकिन इसके सामने एक धर्म विशेष की चूड़ियां टाइट कर दो, उसी में मदमस्त हो जाता है।
बहरहाल इस पूरे घटनाक्रम पर National Janmat सिर्फ इतना कहना चाहता है कि अस्पताल प्रबंधन कोई भी हो, इस तरह के नफरती कर्मचारी तुरंत अपने यहां से हटा दिए जाएं जो धर्म देख करके इलाज करते हैं। दूसरी बात, मध्य प्रदेश प्रशासन को इस तरह के अस्पताल और उसके प्रबंधन का जरूर इलाज करना चाहिए, क्योंकि ये लोग साफ तौर पर समाज में नफरत की खाई बढ़ाने का काम कर रहे हैं। लेकिन ये करेगा कौन? वहां की सरकारों को बहुत अच्छी तरह से पता है, जितना ये नफरत की आग भड़काई जाएगी उस आग में उनकी राजनीतिक रोटियां उतनी बढ़िया ही सिक पाएंगी। देखते रहिए National Janmat, जागरूक और सजग बने रहिए। जय विज्ञान, जय संविधान, जय लोकतंत्र। धन्यवाद।